Hello students, welcome to Magnet Brains. आज जो हम अपनी बुक vasant का जो Chapter शुरू कर रहे हैं वो Chapter है हमारा van ke marg। ये सबसे पहले जानते हैं कि क्या लिखा गया है। ये हमारा काव्य में, कविता में लिखा गया है, काव्य खंड में है, ये कविता में लिखा जाएगा। कविता है एक तरीके की ये, और इसको लिखा किसने है? तुलसीदास जी ने। जैसे हम सभी जानते हैं कि रामायण उन्हीं जी के, उनके द्वारा ही लिखी गई है, तो उन्हीं की ये कृति है जो हमारे सामने प्रस्तुत की गई है। तो अब क्या दिया है, van ke marg, अर्थात इन यहाँ पर दो पैरा दिए गए हैं, यानी कि दो पद दिए गए हैं आपके सामने में। तो इन दोनों पदों में क्या चीज़ों का वर्णन है कि जब राम, लक्ष्मण और सीता जी अयोध्या छोड़कर वन के मार्ग में जाने लगते हैं तो कैसे, अब सीता जी राजकुमारी थी तो वो इतनी कठिन परिस्थितियां उनके सामने, मतलब उन्होंने देखी नहीं थी, झेली नहीं थी, तो जब उनके सामने आती है तो वो कैसे विचलित मतलब होती है, परेशान, मतलब उनको तकलीफ देती है। किस तरीके से लक्ष्मण सीता जी का ध्यान रखते हुए उनके लिए पानी लेने के लिए जाते हैं। राम जी किस तरीके से परेशान होते हैं सीता जी की व्याकुलता को देखकर, उनके पाँव में लगे कांटों को देखकर। तो ये सभी चीज़ों का वर्णन इन दो पदों में किया गया है। बहुत ही छोटा सा है लेकिन बहुत ही सुंदर चित्रण हमारे सामने तुलसीदास जी ने इसको प्रस्तुत किया। चलिए देखते हैं, सबसे पहले हम लाइन वाइज इसका अर्थ समझाएंगे, फिर इसे आप कैसे लिखेंगे हम ये भी आपको बताएंगे। तो क्या है, पहला पद हमारे सामने है, पुरते निकसी रघुबीर बधू धरी धीर दय मग में डग द्वय, झलकी भरी भाल कनी जल की पुट सूखी गई मधुरा धर द्वय। फिर बूझती हैं चलनो अब केत की पनकुटी कहियों कित के, कित हैं। तिह की लखी अतुरयता पिए की अखियां अति चारु चली जल चोय। तो अब यहाँ पर क्या है, जो पहला पद हमारे सामने है, उन लोगों ने अयोध्या से बाहर कदम रखा, थोड़ी दूर चले और सीता जी विचलित हो गई। भाई वो राजकुमारी थी, पसीना आने लगा, कितना चलना है, ये सब चीजें आने लगी। तो वो विचलित होकर राम जी से पूछ लेती हैं कि अभी हमें कितनी दूर, कहाँ पे जाके अपनी पर्णकुटी बनानी है। पर्णकुटी मतलब घास फूस की झोपड़ी हमें कहाँ पर बनानी है। अब वो निकली, पसीना उनको बह रहा है, उनको प्यास लग रही है। अब ये सारी चीजें देखकर राम जी भी जो हैं बड़े व्याकुल हो जाते हैं और उनकी आंखों से अश्रु बहने लगते हैं। तो क्या दिया है, सबसे पहले लाइन वाइज समझते हैं। पुरते निकसी रघुवीर बधु, यानी कि क्या है, पुर से यानी कि नगर से, नगर से राम जी और रघुवीर मतलब राम जी और वधु, वधु मतलब उनकी पत्नी यानी कि सीता जी निकले।
धरि धीर दय मग में दे डग दोय, और अपने धीरज धर के, बहुत ही धीरज धर के अपने हृदय के ऊपर उन्होंने इस मार्ग को चयन किया था और ये दोनों लोगों के पद, कदम जो हैं उस रास्ते पर आए थे। झलकी भरी भाल कनी जल की पुट सूखी गए मधुरा धर वह। मतलब कि जब वो रास्ते में गए तो उनके माथे पर पसीने की पसीना आने लगा, क्योंकि भाई वो सीता जी थी, राजकुमारी थी, उन्होंने मेहनत, पसीना, ये सब चीजें उन्होंने नहीं देखी थी। अब क्या है, जब उस मार्ग में आई तो उनके मतलब कि माथे पर पसीने की बूंदें आने लगी और गला भी उनका सूख गया, अर्थात उनको प्यास लगने लगी। फिर बूझती हैं चलनो अब केत की पर्णकुटी कहियो कित है। और व्याकुल होकर राम जी से पूछती हैं कि हम कहाँ पर अपनी पर्णकुटी बनाएंगे। पर्णकुटी मतलब घास की बनी हुई झोपड़ी हम कहाँ पर बनाएंगे। तिये की लखी आतुरता पिए की आंखी अति चारु चली जल जोए। और श्री राम जी सीता माता की इतनी बेचैनी, व्याकुलता देखकर, मतलब उनको तकलीफ हो रही है सब देखकर राम जी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। तो ये तो हमने आपको लाइन वाइज समझा दिया। अब इसे लिखना कैसे है, कैसे लिखेंगे। वन के मार्ग का प्रथम पद अर्थ सहित, तो जो प्रथम पद हमने दो पद है ना, तो पहला पद हमने पढ़ा है तो उसका अर्थ कैसे लिखेंगे। प्रथम पद में तुलसीदास जी लिखते हैं कि श्री राम जी के साथ उनकी वधू अर्थात सीता जी अभी नगर से बाहर निकलते हैं, यानी कि तुरंत ही अभी निकले हैं अयोध्या से बाहर, कि उनके माथे पर पसीना चमकने लगता है। चमकने लगने का मतलब क्या है, पसीने की बूंदें उनके माथे पर आ जाती हैं। इसी के साथ साथ उनके मधुर होंठ भी प्यास से सूखने लगते हैं, यानी कि उनको प्यास लगने लगती है और उनके होंठ भी सूख जाते हैं। अब वे श्री राम जी से पूछती हैं कि हमें अब पर्णकुटी यानी घास फूस की झोपड़ी कहाँ बनानी है। उनकी इस परेशानी को देखकर राम जी भी व्याकुल हो जाते हैं और उनकी आंखों से आंसू छलकने लगते हैं। मतलब उन्होंने सोचा नहीं था कि अपनी बीवी को ऐसे लेकर आएंगे वो, तो वो भी उस चीज से व्याकुल हो जाते हैं और उनकी आंखें नम हो जाती हैं। तो यहाँ पर पहला पद खत्म हुआ। अब दूसरा पद क्या बोल रहा है, जल को गए लखनु हैं, लरिका परिख हैं, पिए छाछ घरी के हैं ठाड़े। तो क्या है, लक्ष्मण जी गए थे पानी लेने, उनका होंठ सूख गए थे। पोछी पसे हु बयारी को अरु पाए पखार है भू भूरी ठारे। तुलसी रघुवीर प्रियाशम जानी के बैठ विलंब को कंठक काढ़े।
जानी नाह को लेह लाख पुलको तनु बारी विलोचन बाढ़े। तो अब यहाँ पे क्या था, उनका होंठ सूख रहे थे प्यास से सीता जी के, तो लक्ष्मण जी कहाँ चले गए थे, पानी लेने। क्या दिया था, जल को गए लखनू है लरिका परिखो, यानी कि अपने लड़के पर, क्योंकि उन सब में सबसे छोटे वही थे, तो वो तुरंत ही कूदकर चले जाते हैं पानी लेने के लिए। पिए छाह घरिके हैं ठाड़े। तो अब सीता जी क्या कहती हैं कि प्रिय आप बहुत ही थक गए हैं। सीता जी राम जी से क्या बोलती हैं, प्रिय आप बहुत थक गए हैं, आप छांव में आकर बैठ जाइए। ये दिया ना, पोछ परहो बहारी करें अब अरु पाए पखारो भूभरी ठाड़े। तो कहते हैं छांव में, तो वो जगह उतनी साफ कर देती है कि श्री राम जी यहाँ आकर बैठ जाइए आप और विश्राम कीजिए। तुलसी रघुवीर प्रियाशम जानी के बैठ विलंब लव कंटक काढ़े। और राम जी देख लेते हैं कि हमारी परेशानी से सीता जी कितनी व्याकुल हो रही है, उनको कितनी तकलीफ हो रही है, तो उनको थोड़ी सी व्याकुलता शांत करने के लिए वो छांव में आकर बैठ जाते हैं और देखते हैं कि सीता जी के पांव में बहुत सारे कांटे चुभे हुए हैं। तो वो बैठ जाते हैं वहां पर और सीता जी के पैरों से वो कांटे निकालने लगते हैं। कंटक है ना, कंटक काढ़े, यानी कि जो कांटे उनके पैरों में चुभे हुए थे उनको निकालने लगते हैं। जानकी नाहको ले लरखो पुलको तनु बारी विलोचन बाढ़े। तो यहां पर क्या कह रहे हैं, प्रियतम, अपने प्रियतम का प्यार देखकर सीता जी क्या होती है, अपने प्रियतम यानी कि श्री राम जी का प्यार अपने प्रति देखकर जो है वो मन ही मन बहुत जो है प्रसन्न हो जाती हैं। मतलब शो नहीं कर रही हैं, वो अंदर से बहुत खुश हो जाती हैं कि हमारे प्रिय हमको इतना प्यार करते हैं कि हमारे पैरों में कांटे लगे हुए हैं तो वो उनको देख नहीं पाते और उनको निकाल रहे हैं। तो ये था आपका लाइन वाइज अर्थ। अब इसको हम कैसे लिखेंगे ये, तो क्या दिया, van ke marg में द्वितीय पद अर्थ सहित है, दूसरा पद कैसे। इस पद में श्री लक्ष्मण जी पानी लेने जाते हैं तो सीता जी श्री राम से कहती हैं, स्वामी आप थक गए हैं, अतः पेड़ की छांव में थोड़ा विश्राम कर लीजिए। श्री राम जी उनकी इस व्याकुलता को देखकर कुछ देर पेड़ के नीचे विश्राम करते हैं तथा फिर सीता जी के पैरों से कांटे निकालने लगते हैं। अपने प्रियतम के इस प्यार को देखकर सीता जी मन ही मन पुलकित यानी कि, कि खुश होने लगती है कि हमारे पति हमको इतना प्यार करते हैं, ये मन ही मन बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है। तो इस तरीके से इस पार्ट में हमारे सामने जो दो पद प्रस्तुत किए गए थे हमने आपको बहुत अच्छे से समझाए। ये हमारी एकदम जो तुलसीदास ने जो ओरिजिनल रामायण लिखी थी रामचरितमानस, ये उसमें से लिए गए। तो इसकी लैंग्वेज थोड़ी सी टफ है, लेकिन थोड़ा थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा।
तो ये पार्ट यहाँ खत्म करते हैं। इसके प्रश्नोत्तर हम थोड़ी देर में आपके सामने लेकर आएंगे। Thank you, bye bye.